दिनों पहले MUKESH SAHNI का लालू प्रेम जागा था, MUKESH SAHNI का तेजस्वी यादव पे प्रेम जागा था, तेजस्वी यादव को उन्होंने छोटा भाई कह दिया था, तो लालू यादव को अपना आदर्श बता दिया था और यही बयानबाजी कहीं ना कहीं भारी पड़ी है MUKESH SAHNI को। और आपको बता दें कि MUKESH SAHNI फिलहाल परेशानी में पड़ सकते हैं। देखना यह है कि क्या एन डी ए के फैसले का सम्मान करते हैं या फिर अपना पाला बदलते हैं। चलिए ज्यादा वक्त आपका नहीं लेते हैं और सीधा आपको वो बयान सुनाते हैं। डिप्टी सी एम तारकिशोर प्रसाद का ये बयान सुनकर MUKESH SAHNI परेशान हो सकते हैं, जरा सुनिए।
मेरा कहना है कि वी I P के साथ तो हम लोग बिहार विधान परिषद में कभी चुनाव भी नहीं लड़े हैं। हम तो उल्टे उन्हें बिहार विधान परिषद के सदस्य के रूप में उनको हम सबों ने सहयोग किया है, क्योंकि हमारे गठबंधन के वे महत्वपूर्ण साथी हैं और हम सब मिलकर सरकार को चला रहे हैं। और बिहार विधानसभा में भी हम सबों ने जब विगत जो चुनाव आम चुनाव हुआ तो उसमें ग्यारह सीटें हम सबों ने आपस में समझौता करके उनको दी थी।
उन्होंने कहा भीख नहीं दिए हैं, डील हुई थी गठबंधन के समय।
नहीं, ठीक है, गठबंधन में ना कभी भीख होता है ना कभी डील होता है। हम सब आपस में आप एक दूसरे पर विश्वास करके काम करते हैं।
तो सुना आपने, महागठबंधन में गठबंधन में ना भीख होता है ना डील होता है, आपस में मिलकर सभी काम करते हैं और ये है एन डी ए का काम करने का तरीका। एन डी ए ने अपना फैसला तो सुनाया है, लेकिन एन डी ए का फैसला, एन डी ए के काम करने का तरीका कितना पसंद आता है वी I P को, ये तो अब वक्त बताएगा। चलिए आपको बड़ी खबर लगातार बता रहे हैं, BJP ने MUKESH SAHNI को सीट देने से इनकार कर दिया है। एम एल सी चुनाव को लेकर बड़ा झटका लगा है MUKESH SAHNI को। कई दिनों से कई दिनों से अनबन की खबरें सामने आ रही थी, कुछ ऐसे बयान सामने आ रहे थे जिसकी कल्पना शायद नहीं की जा सकती। गठबंधन में होते हुए लालू यादव को अपना आदर्श बताना, लालू प्रेम जागना, ये भी कोई आम बात तो नहीं लगती। चलिए अपने सहयोगी निर्भय से जुड़ते हैं। निर्भय, टिकट नहीं देने का, सीट नहीं देने का फैसला किया है, एम एल सी चुनाव को लेकर लगातार मांग कर रहे थे वी I P supremo. क्या लालू प्रेम वाले बयान से ये सारी स्थिति हुई है या कोई और वजह है? यू पी चुनाव।
देखिए, यूपी चुनाव हो या फिर लालू प्रसाद यादव पर बयान, दरअसल ये सब कुछ यूपी चुनाव की सियासत के बीच शुरू हुई जब खुद वी I P प्रमुख जो थे वो यूपी में चुनाव की तैयारी करने पहुंच जाते हैं, समीकरण बैठाते हैं वहां पर, और उनको लेकर के बीजेपी ने कई बार बयान दिया था।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपने देखा था बीजेपी के सांसद जो है अजय निषाद, उन्होंने ये बयान दिया था कि मुकेश सहनी को बीजेपी का विरोध नहीं करना चाहिए।
हम्म
हालांकि अब अलग बात है कि मुकेश सहनी भी अपनी पार्टी को धीरे धीरे विस्तार करने में लगे हुए हैं। यूपी चुनाव में वो उतरने का मेन मकसद उनका यही है कि अपनी पार्टी का विस्तार करें।
हम्म हम्म
लेकिन जहां एक तरफ भले ही वो यूपी में लाख तैयारी कर रहे हो, बिहार में उनका अस्तित्व खत्म होता दिख रहा है। कारण ये रहा है लालू प्रसाद यादव का बयान, पहले तो उनका यूपी में चुनाव लड़ना और दूसरी बात लालू प्रसाद यादव के विचारों को बेहतर बताना और कहीं ना कहीं नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को छोटा भाई बताना।
बिल्कुल।
लेकिन मुकेश सहनी ये भूल गए कि उन्हीं को छोटा भाई बता रहे थे जिनको एक वक्त जब राजधानी पटना के एक नामचीन होटल में ये कहते हुए वहां से दूर हुए थे कि किसी ने मेरे पीठ में खंजर भोंका है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल
आज वही मुकेश सहनी ये कहते हैं कि तेजस्वी उनके छोटे भाई हैं। ये कोई और कोई भूल नहीं सकता, भले ही मुकेश सहनी भूल जाए। आज जब कहीं ना कहीं
बिल्कुल मुकेश सहनी शायद विधानसभा चुनाव के दौरान जो हो रहा था उनके साथ, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी महागठबंधन की, और उस वक्त जब बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस से उठे थे मुकेश सहनी, वो भूल गए हैं शायद निर्भय।
देखिए, मुकेश सहनी का सफर काफी लंबा नहीं कह सकते हैं, क्योंकि दो हज़ार चौदह के बाद से वो राजनीति में आए हैं और उसके बाद बीजेपी ही उनके लिए बेहतर रही। पहले लोकसभा चुनाव में वो प्रचार करते दिखे, उसके बाद बिहार में विधानसभा चुनाव में भी वो रहे। इस बार जो चुनाव हुआ इसमें भी एन डी ए गठबंधन में रहे, बीच में वो कुछ दिन के लिए महागठबंधन के साथ ही जरूर बन गए, लेकिन अब झटका एक बार फिर से जब उन्हें दिख रहा है तो महागठबंधन से प्यार मुकेश सहनी का जाग रहा है। यह अलग बात है कि आगे क्या होगा, लेकिन अब बीजेपी ने इससे पहले विधानसभा चुनाव में भले ही मुकेश सहनी जब महागठबंधन से बीजेपी में या यूं कहें कि एन डी ए में आए थे, तभी बीजेपी ने उनका पर कतर दिया था। बीजेपी ने एक सौ इक्कीस सीटों में ग्यारह सीटें वी I P को दी थी, लेकिन उन सभी सीटों पर बीजेपी ने इस तरीके से चाल चला था कि उस वक्त ही सारे पर कतर दिए गए थे। अब देखिए वर्तमान में अगर देखिएगा तो चार विधायक जीत के आए थे विधानसभा चुनाव में।
बिल्कुल।
एक जो बोचहा का सीट था वो मुकेश सहनी का को वहां के जो उनके प्रतिनिधि थे जो वहां से जीत करके आए थे उनका निधन हो गया। उसके बाद तीन सीटें बची हैं। अब इन तीन सीटों के अगर सियासत को देख लीजिएगा।